Hello everyone, welcome to this video. Previous video में हम लोगों ने एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी के बारे में डिस्कशन किया था और आज हम लोग क्रोमेटोग्राफी टेक्निक्स के pyqs पर डिस्कशन करने वाले हैं और उन टेक्निक्स के बारे में pyqs से ही थोड़ा सा कवर कर लेंगे। ओके, सो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in reverse phase chromatography of a mixture of a protein and sodium chloride. तो फर्स्ट तो आपको ये पता होना चाहिए कि भाई रिवर्स फेज chromatography एक्चुअल में क्या होता है। मैं रिवर्स फेज chromatography ऐसे लिख देती हूँ। जो रिवर्स फेज chromatography है वो है क्या एक्चुअल में? इस केस में आपने जो बाकी की chromatography पढ़ रखी होंगी, लाइक एफिनिटी chromatography हो गया, adsorption chromatography, hydroxy apatite chromatography, different different chromatography होते हैं, उनसे थोड़ा सा अपोजिट होती हैं। अपोजिट बोले तो कि नॉर्मली क्या होता है, अ, सब में जो स्टेशनरी फेज होते हैं वो होते हैं पोलार और जो मोबाइल फेज होते हैं वो होते हैं नॉन पोलार। अब आप सोच रहे होंगे कि स्टेशनरी पोलार और मतलब स्टेशनरी और मोबाइल क्या है, तो देखो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि जब भी हम किसी क्रोमेटोग्राफी टेक्निक्स क्या होती है, ये, ये मॉलिक्यूल्स को सेपरेशन के लिए यूज़ करते हैं हम, ठीक है। तो हमने मान लेते हैं कि इसमें दो चीज़ें आपको याद रखनी है, एक होती है स्टेशनरी फेज, स्टेशनरी फेज और एक होता है मोबाइल फेज। बहुत ज़्यादा डीप नहीं जाएँगे लेकिन फिर भी आपको कुछ समझ में आ जाएगा। स्टेशनरी फेज क्या होता है, नाम से समझ में आ रहा है, जो स्टेशनरी होता होगा। मोबाइल फेज क्या होता है, जो मूव कर रहा होगा। अब आपको एक चीज़ और इसमें याद रखनी है कि यहाँ पे जो इंटरेक्शन फोर्स लगता है, जो इंटरेक्शन फोर्स लगता है वो इंटरेक्शन फोर्स लगता है हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन, हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन, ठीक है। अब जो स्टेशनरी फेज होता है वो रिवर्स फेज chromatography में हमेशा कैसा होता है, नॉन पोलार, ये बात आपको याद रखनी है। और जो मोबाइल फेज होता है वो कैसा होता है, पोलार। तो आप याद रखेंगे स्टेशनरी फेज क्या होता है, स्टेशनरी फेज जो रुका हुआ है, और रुका हुआ कौन सा है, नॉन पोलार, और मोबाइल फेज कौन सा है, पोलर। तो देखो जो चल रहा होगा, जैसे मान लो कि यहाँ पर है, ये कुछ मैटर्स हैं और यहाँ से हमने कोई मटेरियल डाला, इसमें दो तरीके के मटेरियल हमने डाले, इसमें से कुछ जो होगा वो मोबाइल फेस के, मोबाइल फेस के साथ आकर के बाहर निकल जाएगा। तो सबसे पहले कौन इल्यूट हुआ हुआ, जो पोलार होता होगा, और जो नेक्स्ट है, जो बचा हुआ है, वो जो रुका हुआ था वो उसको बाद में इल्यूट करेंगे। तो सेकेंड टाइम जो आएगा वो कौन सा आएगा, सेकेंड टाइम जो आएगा वो आएगा नॉन पोलार, ठीक है। तो आप समझ जाएँगे कि इसमें हमें किस मॉलिक्यूल्स को सेपरेट करने के लिए हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं, वो है नॉन पोलार, ठीक है। तो अब आप क्वेश्चन पढ़ लीजिए, पढ़ लेते हैं। The salt will elute before the protein. देखो सॉल्ट जो होता है वो पोलार की कैटेगरी में आता है, सोडियम क्लोराइड, ठीक है। उसके बाद प्रोटीन्स, ठीक है, प्रोटीन आ सकती हैं, मतलब इनके कंपैरिजन में देखोगे तो ये ज़्यादा पोलार है इन कंपैरिजन टू प्रोटीन। तो हमारा आंसर यही हो जाएगा फर्स्ट वाला कि the salt will elute before the protein. बाकी और तुमको पढ़ने की जरूरत है नहीं, वैसे पढ़ लो। The salt and protein will co elute, बिल्कुल भी नहीं। The salt will elute after the protein, नहीं, क्योंकि सॉल्ट जो है ज़्यादा पोलर है। और the salt will elute but the protein will not, ऐसा नहीं हो सकता, हमें इल्यूशन तो दोनों का ही करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? अगला क्वेश्चन है given below are two statement, one is labelled as assertion and the other is labelled as reason, ठीक है। असर्शन क्या दे रखा है देखो, इन साइज एक्सक्लूजन क्रोमेटोग्राफी, देखो अब यहाँ पर साइज एक्सक्लूजन आ गया, तो ध्यान से समझो, मैं यहाँ लिख देती हूँ, यहाँ पे लिख देती हूँ कि जो साइज एक्सक्लूजन क्रोमेटोग्राफी होती है वो हमेशा साइज के बेसिस पे अलग करती है, साइज के बेसिस पे मॉलिक्यूल्स को सेपरेट करती है, ठीक है। मतलब जो छोटा साइज है या बड़ा साइज है, डिपेंड करता है कि जो उसमें पोर्स हैं, ठीक है, वो कैसे हैं, छोटे हैं या बड़े हैं। अब larger protein elute earlier and the smaller protein elute later. देखो लार्जर प्रोटीन हमेशा याद रखेंगे साइज एक्सक्लूजन क्रोमेटोग्राफी में, क्योंकि ये साइज के बेसिस पे अलग होते हैं, तो साइज के बेसिस में हमेशा जो लार्ज प्रोटीन होगी वो सबसे पहले निकल जाएगी और जो सब जो स्मॉल प्रोटीन होगी वो बाद में आएगी। ऐसा क्यों? क्योंकि जो मॉलिक्यूल्स स्मॉल होंगे वो पहले वो रुके रहेंगे वहीं पर, और जो लार्ज होंगे वो पहले से इल्यूट हो जाएँगे, ठीक है। तो ये आपका असर्शन तो सही है। When matrix like Sephadex are used, the partitioning of the protein molecules like liquid between liquid and solid phase is a function of protein size. हाँ बिल्कुल भी ये सही है। In the light of the above statement choose the correct answer from the option given below. तो हम ये कह सकते हैं कि साइज एक्सक्लूजन जो है वो लार्ज, लार्ज का पहले होता है और जो स्मॉल प्रोटीन होगी उनका बाद में होता है। किसकी वजह से? क्योंकि जो, जो हम मैट्रिक्स यूज करते हैं सेफाडेक्स, उसकी वजह से, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा कि ए भी सही है, बी भी सही है, मतलब सॉरी असर्शन भी सही है और रीजन भी सही है, तो दोनों ट्रू हैं। और जो आर है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन है किसका? ए, ए का, मतलब असर्शन का। Okay, next question, a scientist choose nickel NTA affinity chromatography to purify a recombinant protein, which one of the following tag was present in the recombinant protein. तो देखो आपको वैसे तो सीधा सीधा याद रखना है कि जब भी आप निकल एनटीए एफिनिटी क्रोमेटोग्राफी की बात करते हैं और रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन ये प्योरीफाई करने के लिए होता है, तो इसमें हम हिस्टिडीन टैग यूज़ करते हैं, ठीक है। तो जो हेक्सा हिस्टिडीन है वो हम यूज़ करते हैं और ये निकल से बाइंड रहता है, ठीक है, याद रखना। अगला है हमारा gel filtration chromatography separates protein on the basis of, किसके बेसिस पे अभी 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 बात हुआ था, कि जेल फिल्ट्रेशन क्रोमेटोग्राफी में हम किसके बेसिस पे यूज करते हैं इसको, इसी को हम जेल फिल्ट्रेशन को भी साइज एक्सक्लूजन क्रोमेटोग्राफी बोलते हैं, साइज एक्सक्लूजन क्रोमेटो सॉरी ग्राफी, ठीक है। और इसमें किसके बेसिस पे होगा, on the basis of size, on the basis of size, ठीक है। लार्ज फर्स्ट निकलता है, लार्ज फर्स्ट इल्यूट होगा और जो स्मॉल होगा वो बाद में, ठीक है। तो याद रखो ये साइज के बेसिस पे अलग होता है, इसलिए हम इसको क्या बोलेंगे, यहाँ पे साइज और कुछ दिख रहा है, जो हाइड्रोडायनेमिक वॉल्यूम है उसी को हम उसका साइज बोल देते हैं, ठीक है। अगला question, fake medicine are nuisance that shatter the, one second, the faith of the patient in medicine and enhance the emergence of drug resistance. A medicine is likely to be fake if, तो देखो पहली बात तो ये समझो कि ये जो क्वेश्चन है वो दे रखा है आपको एच पी एल सी से। किससे दे रखा है? H P L C. H P L C मतलब एच पी एल सी की फुल फॉर्म होती है हाई प्रेशर लिक्विड क्रोमेटोग्राफी, ठीक है, याद रखना इसमें। अब गैस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी भी होती है, वो अलग है। एच पी एल सी ये बता रहा है कि इसमें आपको दो चीज़ें देखो समझनी पड़ेंगी। एक होता है स्टैंडर्ड सैंपल, ठीक है, स्टैंडर्ड सैंपल जिस, जिससे हम कंपैरिजन करते हैं, ठीक है, स्टैंडर्ड सैंपल, और एक होता है टेस्ट सैंपल। तो जब यहाँ पर हमें जिस वर्ड जिसकी बात करनी है हम उसी की बात कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर बताना है कि मेडिसिन फेक है तो क्या होगा, मतलब हमें कैसे पता चलेगा, एच पी एल सी कैसे बताएगी, ठीक है। तो याद रखो स्टैंडर्ड सैंपल टेस्ट सैंपल में अपना अपना रिटेंशन टाइमिंग होता है और अपनी पीक इंटेंसिटी होती है, ठीक है। क्या क्या होता है इसका, अपना कोई रिटेंशन टाइमिंग होगा, क्या होगा, have retention timing, retention timing, retention time and peak intensity, peak intensity, okay. इसके पास भी कुछ अपना रिटेंशन टाइमिंग होगा और पीक इंटेंसिटी होगी, ये याद रखना। अब ज-, हमेशा याद रखो, अगर ये दोनों चीज़ें, ये दोनों चीज़ें इक्वल है, क्या है इक्वल, किसमें, स्टैंडर्ड और टेस्ट दोनों में, तो मेडिसिन जो है वो कैसी है, वो फेक नहीं है, ठीक है, नॉट फेक। और अगर डिफरेंट आ रहा है तो याद रखेंगे मेडिसिन फेक होगी। क्यों? क्योंकि उसमें उसका रिटेंशन टाइमिंग और पीक इंटेंसिटी सेम नहीं नजर आ रही। याद रखो रिटेंशन टाइमिंग डिपेंड करती है किस पे, स्टैंडर्ड और मो-, मोबाइल फेज जो होते हैं उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। जो रिटेंशन टाइमिंग होती है वो हमेशा किस पर डिपेंड करता है, स्टैंडर्ड, अ, जो होता है और मोबाइल फेज जो होता है, ठीक है।
अब, अब आप आंसर देख लेते हैं इसका। HPLC retention timing of standard and test sample is same, बिल्कुल भी नहीं। Melting point of standard, uh, and test are same, बिल्कुल भी नहीं। RF of standard and test sample on TLC, TLC thin layer chromatography same, नहीं, वैसे तो इसका कोई मतलब नहीं है। Some <clears throat> same peak intensity and same, uh, retention time are not observed, बिल्कुल सही है। On injection of equal amount of the test and uh, standard sample on HPLC. तो अगर टेस्ट और स्टैंडर्ड सैंपल को इक्वल अमाउंट में इंजेक्ट किया जाए फिर भी उसकी पीक इंटेंसिटी और रिटेंशन टाइमिंग सेम नहीं आ रही है, इसका मतलब कि मेडिसिन कैसी है, फेक है। Okay, next question, single standard, single stranded, okay, single stranded DNA can be separated from the double stranded DNA efficiently using, या ये तो इजी है। क्या है इसका आंसर? हाइड्रोक्सी एपेटाइट chromatography, ठीक है, ये याद रखना है आपको। अगला सवाल पेज नंबर 4, ठीक है, ओके, देखो इजी है, अभी तक दो बार ये साइज एक्सक्लूजन chromatography के बारे में पढ़ चुके हैं, उससे रिलेटेड एक सवाल है। A mixture of 3 proteins X Y और जेड, तीन प्रोटीन दे रखी है, नाम दे दिया X Y Z, was loaded, uh, on a size exclusion column, the molecular weight and P I of protein as follow. देखो सबसे पहली बात कि इन्होंने आपको दो चीज़ दे रखी है, एक दे रखा है साइज मॉलिक्यूलर वेट, एक दे रखा है पी आई, ठीक है, पी आई आप जानते हैं। अब मतलब आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट है ये, ठीक है। अब ये जो मॉलिक्यूलर वेट है इस पे तो साइज एक्सक्लूजन chromatography डिपेंड करती है, लेकिन बेटा पीआई पे नहीं करती है। तो ये जो दे रखा है वो हमें बेवकूफ़ बनाने के लिए दे रखा है यहाँ पर, ठीक है। टू डी जो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस थी उस वाले में पीआई और मॉलिक्यूलर वेट दोनों से हम काम करते हैं, यहाँ पर पीआई का कोई भी मतलब नहीं है। तो अभी हमने क्या पढ़ा था कि जो साइज एक्सक्लूजन chromatography होती है, एक्सक्लूजन chromatography जो होती है उसका जो उसमें जो मॉलिक्यूल्स का सेपरेशन होता है वो किसके बेसिस पे होता है, साइज के बेसिस पे होता है, ठीक है। फिर क्या बोला था हम लोगों ने, जो लार्ज होता है वो पहले निकलेगा और जो स्मॉल होगा वो बाद में, सेकेंड या लास्ट जो भी आप लिखना चाहें, ठीक है। तो देख लो सबसे छोटा होगा वो और थर्ड पे पहुँच जाएगा, जो स्मॉलेस्ट होगा, जो और छोटा होगा वो थर्ड पे आ जाएगा, ठीक है। तो लास्ट हटा दो क्योंकि तीन है हमारे पास। तो, तो देखो सबसे पहले सबसे ज्यादा मॉलिक्यूलर वेट किसका, एक्स, एक्स का 140, एक्स का क्या है 140 है, तो ये सबसे पहले आएगा। फिर क्या है 88, तो ये दूसरे नंबर पे आएगा। फिर क्या है वाई, ये तीसरे नंबर पे आ जाएगा। तो यहाँ पर देख लो कि एक्स जेड और वाई जो सीक्वेंस है किसके पास है, एक्स जेड और वाई, मतलब नंबर 1। क्लियर है, इसमें कुछ भी नहीं करना था, बहुत ईजी था। अगला सवाल, Two proteins of molecular weight one into ten to power five and one into ten to power four. फिर से वही वाली बात है भाई। Dalton are eluted were eluted from a gel filtration column at two twenty M L and three three hundred M L respectively. मतलब पहले वाले का कितना है 220 और दूसरे वाले का 300 एम एल पे, ठीक है। The molecular weight of unknown protein that elute at 140 ml under the same condition, तो उसका जो वेट होगा वो कितना होगा, ऐसा पूछा है उन्होंने। देखो क्या है, the molecular weight of unknown protein जो कि 140 ml पे ही निकल गया है। 140 ml पे मतलब वो और ज़्यादा पहले आ गया है, इसका मतलब उसका जो मॉलिक्यूलर वेट था वो इनसे भी ज़्यादा होगा। तो देख लो इनसे ज़्यादा मॉलिक्यूलर वेट किसका, टेन टू पावर फोर से ज़्यादा होना चाहिए। तो टेन टू पावर फोर से ज़्यादा क्या मतलब, या तो आपका क्या हो सकता है, ये हो सकता है one into ten to power six या फिर five into ten to power six, ये तो बहुत ही ज़्यादा हो गया, ठीक है। तो क्या होना चाहिए इसका, one into ten to power six. तो आंसर क्या हो जाएगा ये। तो इसमें आपको कुछ भी नहीं करना था, तो थोड़ा सा दिमाग लगाना था कि इन तीनों में से जिसका वेट ज़्यादा होगा वो पहले निकल जाएगा। तो देखो ये वन फोर्टी एम एल मतलब टू ट्वेंटी से भी पहले निकला है, इसका मतलब कि और भी लार्ज होगा, तो लार्ज कितना one into ten power six हो सकता है, क्योंकि और ज़्यादा कितना है टेन पावर फाइव है मैक्सिमम, तो यहाँ पर टेन पावर सिक्स इसका आंसर हो गया। सिंपल है। अगला question, proteins are commonly purified by ion exchange chromatography. अब आपको आयन एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी के बारे में भी पता होना चाहिए। As a final step which one of the following statement is not true. देखो सबसे पहले, पहली बात तो आपको आयन एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी के बारे में पता होना चाहिए। आयन एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी, इसमें क्या होता है, मतलब इसमें पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज आयन पर डिपेंड करता है, ठीक है। अब इसमें दो होते हैं, एक होता है cation exchange, cationic exchange chromatography और एक होता है एनायनिक एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी, ठीक है, याद रखेंगे। अब होता क्या है इसमें, इसको हम थोड़ा सा हटा देते हैं, एक काम करते हैं इसको ऐसे लिखो, ऐसे, एक सेकेंड, हाँ जी। अब हम लिखते हैं यहाँ पे कैटायनिक लिख देते हैं, मान लेते हैं यहाँ पर एनायनिक लिख देते हैं, ठीक है। अभी हमने क्या बोला कि आयन एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी है, इसका मतलब कि ये किस पे डिपेंड करेगा, पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज पे, ठीक है ना। तो जो बीड्स होंगे, मतलब जो, जो जिसमें पोर्स होंगे, है ना, जो बाइंड करेगा उसको बोलते हैं बीड्स, ठीक है। तो बीड्स होते हैं वो या तो निगेटिव चार्ज होंगे, पॉजिटिव चार्ज होंगे। तो जब भी याद रखेंगे, जब कैटायनिक एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी होगी, कैटायनिक एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी याद रखना, तो इसमें जो बीड्स होंगे वो हमेशा कैसे होंगे, निगेटिव चार्ज, और जो एनायनिक एक्सचेंजर में जो बीड्स होंगे वो कैसे होंगे, पॉजिटिव चार्ज। अब ध्यान रहे कि अगर बीड्स निगेटिव चार्ज हैं, बीड्स, बीड्स निगेटिव चार्ज हैं, कैसे हैं, मान लो निगेटिव चार्ज है, तो इस पे जो आकर के बाइंड करेगा वो कौन होगा, पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज आकर के बाइंड करेगा। और पॉजिटिव चार्ज का मतलब क्या होता है, बेसिक, पॉजिटिव चार्ज का मतलब बेसिक, और बेसिक का क्या मतलब कि इसकी पीआई वैल्यू कैसी होगी, हाई। इसकी पीआई वैल्यू कैसी होगी, हाई। अब हाई पीआई वाला जो मॉलिक्यूल है वो तो बाइंड कर गया है, तो निकल कौन जाएगा, तो फर्स्ट जो इल्यूशन होगा वो किसका होगा, फर्स्ट जो इल्यूशन होगा वो लो पीआई वाले मॉलिक्यूल का होगा। लो पीआई वाला मॉलिक्यूल इसका मतलब एसिडिक, लो पीआई का मतलब एसिडिक। बात समझे, मतलब जो निगेटिव चार्ज होगा वो पहले निकल जाएगा। अब इसमें बिल्कुल उल्टा है कि अगर पॉजिटिव चार्ज का बीड्स है, पॉजिटिव चार्ज बीड्स है, तो आखिर के बाइंड कौन करेगा, बाइंड कौन करेगा, bind to negative charge molecule, जो निगेटिव चार्ज मॉलिक्यूल होगा। और निगेटिव चार्ज का हमारा मतलब यहाँ पर कौन है, निगेटिव चार्ज का मतलब है एसिडिक, तो बाइंड कौन कर गया, एसिडिक। तो जो एसिडिक का मतलब लो पीआई, एसिडिक का मतलब क्या हो गया, लो पीआई। तो यहाँ पर जो फर्स्ट इल्यूट होगा, जो फर्स्ट इल्यूशन होगा वो किसका होगा, वो होगा हाई पीआई वाले का। हाई पीआई मतलब बेसिक, बेसिक मतलब पॉजिटिव चार्ज। बात समझ में आई कि कैटायनिक एक्सचेंजर में जो पहले निकलता है वो होता है हाई लो पीआई मतलब एसिडिक, और एनायनिक एक्सचेंजर में हमेशा निकलता है कौन सबसे पहले, इल्यूट कौन होता है, पॉजिटिव चार्ज मतलब बेसिक, बेसिक बोले तो हाई पीआई वाला। ठीक है, अब अपन आंसर्स पढ़ेंगे, मतलब ऑप्शन पढ़ेंगे। इसमें आपको पूछा है कि not true, ठीक है, जो आयन एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी में उसमें फाइनल स्टेप में जो होता है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट उसके लिए सही नहीं है। ठीक है, तो सबसे पहले पढ़ो, above the isoelectric point the protein binds to cationic exchanger. ऐसा नहीं है बेटा, अच्छा तो यही तो not true हो गया। पहले अगला पढ़ लेते हैं, अच्छा इसको होल्ड कर दो। Even proteins of similar isoelectric point can be conveniently separated by isoelectric, uh, chromatography because interaction, sorry, ionic exchange chromatography, sorry, uh, because interaction with the support is determined by the surface charge distribution of the protein rather than the net charge. ये तो सही है इसका answer. In general protein can be eluted by the increasing ionic strength, ये भी ठीक है। Above the isoelectric point the protein binds to anionic exchanger, हाँ बिल्कुल सही है इसका आंसर। तो आपका ऑप्शन मतलब ये जो ये तीन जो है वो सही हैं, तो गलत कौन सा हो गया, पहला वाला। तो आपका जो सही आंसर हो गया वही आपका क्या हो गया, फर्स्ट ऑप्शन। ठीक है, इसको हम यहाँ से हटा देते हैं। तो आपका जो आंसर हो गया है वो हो गया है ऑप्शन नंबर वन। ठीक है, option number one, option number one, okay done. अगला सिक्स पेज है, सेवन नंबर। अगला क्वेश्चन है, which one of the following statement is incorrect. देखो हमेशा याद रखना जो इनकरेक्ट वाले जो होते हैं ना वही फंसा देते हैं। तो इनकरेक्ट देखना है हमेशा क्या पूछा है, correct incorrect in relation to reverse phase chromatography. अभी ही पह-, पहले पढ़ के आए हो कि रिवर्स फेज क्रोमेटोग्राफी के लिए इनकरेक्ट क्या है। The solute elute the decreasing order of the polarity, हाँ बिल्कुल सही है, ये तो बिल्कुल सही है। ठीक है, दूसरा क्या है, the stationary phase surface covering the silica particle involving the नॉन पोलर फंक्शनल ग्रुप, देखो ये है आज का आंसर कि हम लोग जो, अ, स्टेशनरी फेज यूज़ कर सकते हैं वो सिलिका यूज़ कर सकते हैं। तो टेंथ का जो सेकंड वाला है ये भी आंसर सही, मतलब जो ऑप्शन है वो सही दे रखा है। तो solute elute with the increasing order the molecular weight, बिल्कुल भी नहीं। अभी हम जब बोल रहे हैं कि डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ पोलैरिटी में सॉल्यूट इल्यूट होता है तो हम इंक्रीजिंग ऑर्डर कैसे सही लगा सकते हैं, तो यही आपका आंसर, मतलब यही गलत ऑप्शन है, लेकिन आपका जो आंसर है ऑप्शन जो है वही ये सही है, ठीक है। तो इसको हम यहाँ से थोड़ा सा हटाते हैं और बाकी की चीज़ें करेक्ट करते हैं। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। क्यों? क्योंकि ये गलत है, ऐसा नहीं होता। अभी हमने रिवर्स फेज क्रोमेटोग्राफी में क्या पढ़ा था, जो स्टैंडर्ड होते हैं वो क्या होते हैं, वो होते हैं नॉन पोलर, और जो मो-, जो मोबाइल होते हैं वो कैसे होते हैं, पोलर। मोबाइल कैसे होते हैं, पोलर। जो, जो फर्स्ट इल्यूट हो जाएगा वो कौन हो जाएगा, पोलर, और जो बाद में इल्यूट होगा वो कौन होगा, नॉन पोलर, ठीक है ना। तो जो इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ पोलैरिटी में नहीं इल्यूट होते, किसमें होते हैं, डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ पोलैरिटी में वो इल्यूट होते हैं। Then the answer is option 3, ठीक है। अगला है, a recombinant therapeutic protein is intracellularly produced in a soluble form using E coli. E coli जानते हैं। Which one of the following sequence of chromatographic separation method is preferable for obtaining clinical grade protein? देखो जो क्लिनिकल ग्रेड प्रोटीन्स होती हैं उनमें हम दो क्रोमेटोग्राफी यूज करते हैं। एक तो हम यूज कर सकते हैं जो हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन होता है, हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन क्रोमेटोग्राफी, ठीक है, और जो उसके बाद यूज करते हैं वो हम यूज करते हैं ion exchanger, ion exchanger chromatography होती है वो। याद रखो हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन में जो होती है वो, वो हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन पे बेस्ड होती हैं, और इसमें जो प्रोटीन्स होती हैं वो टूटती नहीं है, मतलब प्रोटीन जो होती है डीनेचर नहीं होती है, डीनेचर नहीं होती हैं। और यही चीज़ अगर आप रिवर्स फेज में देखते हैं, जो रिवर्स फेज क्रोमेटोग्राफी होती है उसमें भी हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन लगता है, लेकिन इसमें प्रोटीन डीनेचर हो जाती है। कैसी हो जाती है, डीनेचर हो जाती है, इसलिए हम इसका यूज़ यहाँ पर नहीं करते, ठीक है। तो ये हम ये यूज़ नहीं करते, नॉट यूज। तो कौन सा यूज़ करते हैं, हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन। उसके बाद क्या यूज़ करते हैं, आयन एक्सचेंजर, और आयन एक्सचेंजर तो अभी पढ़ के आए हैं, तो आंसर हो गया आपका first. Next question, what property is involved in the separation of mixture of analytic analytes using gas chromatography? ठीक है, ये एच पी एल सी की तरह थोड़ा वर्क करती है गैस क्रोमेटोग्राफी, तो याद रखेंगे इसमें हम पार्टीशनिंग कोफिशिएंट यूज करते हैं। तो ये आप याद कर लें कि जो गैस क्रोमेटोग्राफी पार्टीशनिंग कोफिशिएंट के लिए जब मैं नोट्स के साथ आऊँगी तब मैं आपको और अच्छे से क्लियर कर दूंगी, ठीक है। अगला है, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और मैं नहीं चाहती ऐसा हो, ठीक है। Haemoglobin is made up of two copies each of the alpha and beta globin subunit. I think इतना आपको बेसिक पता होगा कि हीमोग्लोबिन क्या है।
हीमोग्लोबिन के बारे में आप सब लोग जानते होंगे कि हीमोग्लोबिन क्या है, हमारी बॉडी का रेस्पिरेटरी पिगमेंट है और ये अल्फा बीटा ग्लोबिन चेन से मिलकर के बना हुआ होता है, ठीक है, ये बात आपको पता होगी। The technique use to establish the stoichiometry of alpha and beta subunits are, तो आप कैसे पता लगाएँगे, ठीक है। देखो प्रोटीन, कोई भी प्रोटीन हम कैसे पता लगाते हैं कि कितना मॉलिक्यूलर वेट होगा? भाई उसमें जितने ज़्यादा अमीनो एसिड होंगे उसका मॉलिक्यूलर वेट उतना ज़्यादा होगा। तो उसका जो वेट है, जो प्रोटीन है उसका वेट है वो किस पे डिपेंड करता है? नंबर ऑफ अमीनो एसिड पे। जितना ज़्यादा अमीनो एसिड होगा उतना ज़्यादा उसका वेट होगा। और वेट वाले जो भी चीज़ें होती है वो हमने अभी क्रोमेटोग्राफी कौन सी पढ़ी थी? एक तो आपका जेल फिल्ट्रेशन जो कि उसके साइज के बेसिस पे होता है, और एक होती है एस डी एस पेज, ठीक है ना। एस डी एस पेज क्या होती है? इलेक्ट्रोफोरेसिस की एक टेक्निक है। जो एस डी एस है वो है आपका सोडियम डोडेकाइल सल्फेट, एक डिटर्जेंट होता है जो कि प्रोटीन में इक्वल नेगेटिव चार्ज प्रोवाइड करा देता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि जब भी ऐसी बात होती है कि जो अल्फा बीटा ग्लोबिन चेन के बारे में, जो उसके स्ट्रक्चर के बारे में हमें पता लगाना है, तो उसके लिए जो यूज़ करते हैं वो हम यूज़ करते हैं एस डी एस पेज और gel filtration chromatography. Gel filtration chromatography I hope आपके अभी तक आपको पूरा समझ में आ चुका होगा, ठीक है। अगला है रिजोल्यूशन। ओके, रिजोल्यूशन समझते हैं। रिजोल्यूशन मतलब कितना क्लियर हो रहा है वो। In adsorption chromatography is achieved at, adsorption chromatography क्या होता है? देखो एक होता है एब्जॉर्प्शन, एक होता है एड्सॉर्प्शन। एड्सॉर्प्शन क्या होता है? किसी की सरफेस पे जाकर के वो लग रहा है, और एब्जॉर्प्शन अलग होता है, ठीक है। एब्जॉर्प्शन मतलब वो उसकी बॉडी के अंदर इन्वॉल्व हो जाए। तो यहाँ पर पूछा है कि जो रिजोल्यूशन है वो हम कैसे अचीव, मतलब किस पर अचीव करते हैं, ठीक है। तो जो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, resolution in adsorption chromatography is achieved at, किस पे यूज करेंगे हम? Elution stage only, binding stage only, equilibrium stage only, या both binding and elution stage. देखो सीधी सी बात है कि आप जब भी एड्सॉर्प्शन क्रोमेटोग्राफी की बात करते हैं आपके लिए दोनों ही चीज़ें इंपॉर्टेंट है, बाइंडिंग स्टेज भी और इल्यूशन स्टेज भी। इसलिए आपका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, binding and elution both stage, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया आपका, आंसर नंबर मतलब ऑप्शन नंबर फोर्थ, ठीक है। अगला है which one of the following technique can not be use to remove salt from a protein solution. तो इसके लिए आपको क्या होगा कि आपको हमेशा याद रखना है कि जब भी इसने बोला है कि कैन नॉट, कैन नॉट बोला है, कैन भी अगर करेंगे तो बहुत सारी चीज़ें हो जाएँगी। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन भी यूज़ कर सकते हैं आप, ठीक है, जेल फिल्ट्रेशन क्रोमेटोग्राफी भी यूज़ कर सकते हैं आप, डायलिसिस भी यूज़ कर सकते हैं आप, लेकिन आप क्या यूज़ नहीं कर सकते भाई, यहाँ पर आप क्या यूज़ नहीं करेंगे, आयन एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी यूज़ नहीं करेंगे। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन आप आराम से यूज़ कर सकते हैं, जेल फिल्ट्रेशन आप आराम से यूज़ कर सकते हैं, और डायलिसिस टेक्निक भी जेल फिल्ट्रेशन की तरह ही होती है एक तरीके से। तो डायलिसिस टेक्निक में क्या होता है, मतलब जो सॉल्ट्स होते हैं उसमें जो सॉल्ट्स होते हैं उनके थ्रू हम डायलिसिस टेक्निक करते हैं, ठीक है, सॉल्ट्स और वाटर। ओके, नेक्स्ट है हमारा Match the chromatographic technique from the group A with the appropriate elution condition given in the group. Easy है, इसमें आपको रटना पड़ेगा कि कौन सा मैटर आप यूज़ कर सकते हैं और किस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। तो जो क्रो-, अ, क्रोमेटो फोकसिंग, फोकसिंग होती है, वो क्रोमेटो फोकसिंग जो है आप कैसे यूज़ कर सकते हैं, पीएच ग्रेडियंट के लिए यूज़ करते हैं। और जो आपका डी ई ए ई सेफाडेक्स होता है वो आप किसके लिए यूज़ कर सकते हैं, N A C L gradient को बढ़ाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। जो आपका जी वन फिफ्टी यूज़ होता है सेफाडेक्स, वो आप किसके लिए यूज़ कर सकते हैं, वो आप यूज़ कर सकते हैं आइसोक्रेटिक ग्रेडियंट के लिए। जो फिनाइल सेफारोज होता है वो किसके लिए यूज़ कर सकते हैं, एन एच फोर जो अमोनियम सल्फेट होता है ग्रेडियंट, उसको कम करने के लिए कर सकते हैं। तो आपका जो ऑप्शन नंबर हो जाएगा ऐसा किसमें है, ऐसा है ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। अगला, which one of the following is true during the separation of biomolecule by reverse phase chromatography. तो रिवर्स फेज क्रोमेटोग्राफी, देखो रिवर्स फेज क्रोमेटोग्राफी से कितने सवाल आए हैं अभी तक, अपन लोग कम से कम तीन से चार सवाल आप रिवर्स फेज क्रोमेटोग्राफी से कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें ये आसान है इसका कि stationary phase is less polar than the mobile phase, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन। ये आप खुद से समझ लीजिएगा क्योंकि आपने दो तीन बार इस चीज़ को पढ़ा हुआ है, ठीक है। अगला सवाल, the sample of homomultimeric protein containing one atom of iron per polypeptide which amount to 0.56% by weight. Gel filtration indicate that the molecular weight of multi, multimer is 20 kilodalton. The maximum number of subunits that the protein may have assume the atomic weight Fe, जो फिर उसका आयरन का जो है मॉलिक्यूलर वेट कितना है 56। सारे डेटा को हमेशा जैसे हम लोग हमेशा करते हैं लिख लेते हैं कि सबसे पहले उन्होंने क्या बोला है। देखो फेरस का जो आयरन है उसका जो एक का मॉलिक्यूलर वेट है वो कितना है 56 दे रखा है। और उसने क्या बोला है, उसने बोला है कि एक पॉलीपेप्टाइड जो है उसमें एक ही एटम है एफई का, ठीक है। तो अगर हर मतलब जितने भी पॉलीपेप्टाइड है उसके वेट में एफई का जो परसेंटेज है वो कितना है, ईच पॉलीपेप्टाइड में एफई का जो परसेंटेज है बाय वेट कितना है 0.56%। तो अगर आप प्रोटीन का वेट निकालेंगे, प्रोटीन का वेट निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, 56 बाय 0.56 और परसेंटेज में है तो 100 लगा दिया। आंसर क्या हो जाएगा आपका, आंसर हो जाएगा, ठीक है, तो आंसर हो गया आपका 10,000 डाल्टन। अब मतलब आंसर नहीं, अभी अभी और है, ठीक है। अब मॉलिक्यूलर वेट हमको क्या एग्जैक्टली क्या निकालना है अपन को, नंबर ऑफ सब यूनिट निकालनी है ना। तो याद रखो जो हम मॉलिक्यूलर वेट निकालेंगे, मल्टीमर का मॉलिक्यूलर वेट कितना दे रखा है इसमें, 20 किलो डाल्टन दे रखा है। तो जो मल्टीमर है उसका जो मॉलिक्यूलर वेट है वो कितना होगा, मॉलिक्यूलर वेट कितना होता, कितना बताया इसने, 20 किलो डाल्टन है, तो किलो डाल्टन है तो हम क्या करेंगे, 3 जीरो और लगा देंगे, और कोई दिक्कत नहीं है। नंबर ऑफ सब यूनिट निकालनी है, एक का कितना आया 10,000, निकाल लो कितना आ गया, नंबर ऑफ सब यूनिट 2, तो आंसर कितना हो जाएगा 2। Next question, There are two protein molecules S and M. They have the same molecular weight, okay, same charge, okay, are structurally very similar but vary in certain domain. How will you separate S and M? Easy, ये तो आप खुद ही बताएंगे कि जब भी हम, उसने क्या बोला, देखो मॉलिक्यूलर वेट सेम है, हम लोग जेल फिल्ट्रेशन से यूज़ नहीं कर सकते, तो जेल फिल्ट्रेशन वैसे दे भी नहीं रखा है, चार्ज भी सेम है, ठीक है, चार्ज सेम है तो कट किसको करना है, आयन एक्सचेंज को कट कर दो। थिन लेयर्स, यहाँ पर अभी थिन लेयर्स है तो हम सेपरेट नहीं कर सकते। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस की बात यहाँ पर की नहीं है, बचा कौन, एफिनिटी क्रोमेटोग्राफी, ठीक है। तो जब भी इसने बोला, जब भी हमें पता है मॉलिक्यूलर वेट भी सेम है, चार्ज भी सेम है, स्ट्रक्चरल भी सेम है, तो स्ट्रक्चरल भी सेम है तो फिर इलेक्ट्रोफोरेसिस पे भी हम डिपेंड नहीं कर सकते ना ज़्यादा। इलेक्ट्रोफोरेसिस में तो कितना क्या होता है, तो वेट की तरह होता है, वेट बढ़ता है या कम होता है तो उसके थ्रू हमको बैंड्स मिलते हैं। तो यहाँ पर हमको क्या करना है, यहाँ पर किस से किस मॉलिक्यूल की एफिनिटी कैसी है इस पर डिपेंड करेगा, इसका मतलब एफिनिटी क्रोमेटोग्राफी हम यहाँ पे यूज करेंगे। देखो कुछ चीज़ें कभी-कभी हमें निगलेक्ट करके भी देखनी होती है, मतलब जो है जो क्वेश्चन सही नहीं लग रहा है, जो ऑप्शन सही नहीं लग रहा है, उस ऑप्शन को हटा दो पहले, आपको आंसर सेल्फ मिल जाएगा। Which one of the following is best method to determine the phospholipid asymmetry in a plasma membrane? तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन बेस्ट मेथड कौन सा होगा फॉस्फोलिपिड एसिमेट्री बताने के लिए? तो ये तो आपको थोड़ा सा याद करना पड़ेगा हमेशा। देखो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी बोला है कि कौन सा बेस्ट मेथड है, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी नहीं है, ऐसा नहीं है। फ्लोरेसेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी ये हम लोग पिछली बार बात कर चुके हैं, नहीं हाँ फ्लोरेसेंस की नहीं की है, तो फ्लोरेसेंस, अ, स्पेक्ट्रोस्कोपी से कर सकते हैं। लेक्टिन बाइंडिंग नहीं, थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी नहीं, तो आंसर क्या हो गया आपका, सेकेंड ऑप्शन हो गया, ठीक है। फ्लोरेसेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी से हम फाइंड कर सकते हैं। अगला, in the gel electro, gel filtration chromatography, क्या है जेल फिल्ट्रेशन क्रोमेटोग्राफी में पढ़ते हैं, the large protein will be elute first, लो पहले ही मिल गया। The small protein will be elute first, no, both large will be elute same time, बिल्कुल नहीं। The small protein will higher charge, नहीं भैया, पहला ऑप्शन सही है हमारा। The thin layer chromatography runs of the rat liver phospholipid is sprayed with the ninhydrin, uh, with the color is allowed to develop, which phospholipid can be detected in this way. ठीक है, तो इसमें आपको डायरेक्ट याद रखना पड़ेगा कि जो फॉस्फोटिडाइल इथेनोलामाइन और जो फॉस्फोटिडाइल सेरीन होता है, ठीक है, तो इनमें से कौन सा हो गया, फॉस्फोटिडाइल सेरीन, आपका आंसर हो गया थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है the net charge, the net charge of the protein may not be sufficient to, may not, यहाँ पर भी determine whether a protein will bind to an ion exchanger, this is due to.
ठीक है। The presence of hydrophobic patches on the protein surface, हाँ ये तो इंडिकेटिव है। The heterogeneous spatial distribution of charged amino acid, देखो हमेशा याद रखो कि जो चार्ज होता है वो कभी भी इंडिकेट नहीं करता है कि वो कहाँ पर है, उसकी बॉडी की मतलब, अ, उसके कोर में है या फिर उसके सरफेस पे है, तो ये नहीं होगा। तो आपका आंसर भी यही हो गया वैसे तो। The presence of repeating, repeating motifs in the some proteins, ये भी सही है। The strong hydration, hydration potential of, uh, protein, ये भी सही है, ठीक है। तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, option number, option number second is your answer, ठीक है। तो गाइज आज हम 25 क्वेश्चन बहुत हैं आप लोगों के लिए, इसको डाइजेस्ट कर लीजिए अच्छे से। फिर जो रिमेनिंग क्वेश्चन हैं, अगर आपको उसमें से भी कोई डाउट, अगर और भी क्वेश्चन आप लगा रहे हैं, कोई डाउट मिल रहा है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बता दीजिए, मैं आपको वो सॉल्व करके दे दूंगी, ठीक है। सो आज के लिए इतना काफ़ी है। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप इसको लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। और हाँ, अगर आप भूल गए तो उसको सब्सक्राइब सब्सक्राइब भी कर दीजिए ताकि हमें नेक्स्ट वीडियो आपको पता चल जाए, ठीक है। Thank you so much guys, bye bye.